नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं Ford EcoSport Titanium plus sport 1.5 litre petrol variant को, जो कि आता है मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ। तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन को भी प्रेस करना, ताकि आपको हमारे हर एक नए वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। तो EcoSport जो है पेट्रोल और डीजल में अवेलेबल है और ये जो सामने आप वेरिएंट देख रहे हैं, ये आता है 1.5 litre four cylinder BS6 petrol engine के साथ में और टोटल तीन साल और एक लाख किलोमीटर तक की वारंटी आपको इसके साथ मिलती है। अब बात करते हैं इसकी कीमत की तो इसकी एक शोरूम प्राइस है 11.21 लाख रुपीस और ऑन रोड ये आपको मिल जाएगी लगभग 13.17 लाख रुपीस तक। और ये आती है टोटल सेवन कलर्स में, जो कि है lightning blue, diamond white, canyon ridge, race red, absolute black, smoke grey और मूनडस्ट सिल्वर। इसके अलावा इसके जो पेट्रोल और डीजल मॉडल है वो आप अभी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो। ऑटोमेटिक का ऑप्शन भी आपको इसमें मिल जाता है। तो चलिए अब देखते हैं इस गाड़ी की फ्रंट प्रोफाइल को। तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी इसकी ग्रिल, जहाँ बीच में लगा है फोर्ड का लोगो। साइड में आपको देखने को मिलेंगे इसके प्रोजेक्टर हैलोजन हेडलैम्प। ये आते हैं एलईडी डीआरएल्स के साथ और यहाँ आपको हाई बीम और लो बीम का ऑप्शन भी मिल जाता है। नीचे की तरफ दिए है टर्निंग इंडिकेटर और फॉग लैम्प्स और ये है इसकी सेकेंडरी ग्रिल। यहाँ पे आपको टोइंग हुक का ऑप्शन भी मिलता है। बोनट के ऊपर आपको थोड़े से पैटर्न्स देखने को मिलेंगे और यहाँ दिए हैं दो वाइपर, दो वॉशर के साथ। अब देखते हैं इसके रूफ को, तो यहाँ पे भी थोड़े से पैटर्न्स अवेलेबल है। रूफ दिया है पूरा ब्लैक कलर में। इसके अलावा आपको सनरूफ और रूफ रेल्स भी मिल जाती है। ए पिलर दिया है बॉडी कलर में। यह है इसके ओ आर वी एम का लुक। ये आपको मिलता है डुअल फिनिश में। टर्निंग इंडिकेटर भी आपको इसी के ऊपर मिलेंगे। और इस गाड़ी में आपको 16 इंचेस के अलॉय व्हील्स मिलते हैं, जिनकी टायर साइज़ है two zero five slash sixty R sixteen की। और इस गाड़ी का व्हील बेस है 2519 एम एम का और ग्राउंड क्लियरेंस आपको मिलता है 200 एम एम का। डोर हैंडल्स दिए हैं बॉडी कलर में। इसी के ऊपर आपको लॉक अनलॉक का ऑप्शन भी मिलेगा। बी पिलर दिया है पूरा ब्लैक आउट। चलते हैं पीछे की तरफ तो सी पिलर आपको मिलता है बॉडी कलर में और कुछ इस तरह से दिखाई देता है इस गाड़ी का driver side plus back side profile का लुक। अब हम देखेंगे इस गाड़ी की बैक साइड प्रोफाइल को। तो शुरुआत करते हैं इसके रूफ से। तो यहाँ आपको देखने को मिलेगा इसका रूफ माउंटेड एंटीना। इसी के नीचे दिया है इसका हाई माउंट स्टॉप लैंप और इसमें आपको वाइपर, वॉशर और डिफॉगर भी प्रोवाइड किया गया है। और इसका जो स्पेयर व्हील है वो आपको मिलेगा बूट लीड के ऊपर और ये एलॉय में आपको मिलता है, जिसकी टायर साइज़ है two zero five slash sixty R sixteen की। ये रहे इसके टेल लैम्प। ये आते हैं टर्निंग इंडिकेटर के साथ और इसी के नीचे आपको मिल जाएगा फोर्ड का लोगो। यहाँ पे दी है EcoSport की बैजिंग और इसी के नीचे आपको मिल जाएंगे इसके रिफ्लेक्टर्स और सेफ्टी में दिए हैं चार रियर पार्किंग सेंसर्स। कैमरा भी आपको मिलता है। कैमरा आपको मिलेगा नंबर प्लेट के ठीक ऊपर।
अब बात करते हैं इस गाड़ी के सस्पेंशन की तो फ्रंट में लगा है इंडिपेंडेंट मैकफर्सन और रियर में लगा है semi independent twist beam type और फ्रंट में दिए है डिस्क ब्रेक और रियर में है ड्रम ब्रेक्स। इसके अलावा राइट साइड में दी है Titanium s की बैजिंग। अब ओपन कर लेते हैं इसके बूट लीड को तो यहाँ पे इलेक्ट्रिक टेलगेट रिलीज का ऑप्शन अवेलेबल है और इसमें आपको टोटल 352 लीटर का मैसिव बूट स्पेस मिल जाता है। इसमें राइट साइड में आपको मिल जाएगी इसकी फर्स्ट एड किट और लेफ्ट साइड में आपको एम्प्टी स्पेस मिलेगा। यहाँ पे पार्सल ट्रे का ऑप्शन भी अवेलेबल है और बूट लैम्प भी आपको मिलेगा। और इसकी जो सीट है वो भी आप 60-40 स्प्लिट कर सकते हो। स्प्लिट करने के लिए दोनों तरफ आपको लीवर मिल जाता है, आपको सिंपली इसे पुल करना है और आपका जो बूट स्पेस है वो काफ़ी मैसिव हो जाएगा। नीचे की तरफ दी है इसकी टूल किट, स्पेयर व्हील आपको मिलेगा बूट लीड के ऊपर, तो उसके लिए यहाँ पे आपको कोई भी प्रोविज़न देखने को नहीं मिलेगा। तो चलिए अब बंद कर लेते हैं इसको। इसकी फ्यूल टैंक कैपेसिटी है 52 लीटर्स की। अब बात करते हैं इस गाड़ी के डायमेंशंस की, तो इसकी लेंथ है 3998 mm, विड्थ है 1765 mm, हाइट है 1647 mm, कर्व वेट है 1225 किलो का और टर्निंग रेडियस है 5.3 मीटर्स की। तो चलिए अब चलते हैं गाड़ी के अंदर। तो ये रही इसकी रिमोट की, यहाँ पे आपको लॉक अनलॉक का ऑप्शन मिल जाता है। इसके अंदर आपको एक फिजिकल की भी मिल जाती है जिसे आप इमरजेंसी में यूज़ कर सकते हो। टोटल दो कीज़ प्रोवाइड की गई है। ओपन कर लेते हैं इसके डोर को, तो ये रहा इसके डैशबोर्ड का लुक। स्पोर्ट मॉडल में आपको सिंगल टोन डैशबोर्ड मिलता है ऑरेंज थीम के साथ और इसके डोर्स भी काफ़ी वाइड ओपन हो जाते हैं। डोर के ऊपर आपको देखने को मिलेगा map pocket, one litre bottle holder. यह है इसका स्पीकर। यहाँ से आप इसके ओ आर वी एम को कंट्रोल कर सकते हो। सबसे पहले आपको मिलता है लेफ्ट और राइट साइड का ओ आर वी एम सिलेक्ट करने के लिए ऑप्शन। उसके बाद आप उनको रिट्रैक्ट भी कर पाओगे और यहाँ से आप फोल्ड भी कर सकते हो। विंडो लॉक अनलॉक का ऑप्शन भी अवेलेबल है और ये है चारों पावर विंडोज़ के कंट्रोल। ये आते हैं ड्राइवर साइड ऑटो डाउन और अप ऑप्शन के साथ। ये है inside door handle fixed hand rest के ऊपर। इसमें हार्ड टच प्लास्टिक मटेरियल का यूज़ किया गया है और यहाँ से आप डोर लॉक अनलॉक कर सकते हो और ये स्विच आपको दोनों फ्रंट डोर्स में मिल जाता है। ये है इसका डोर लीवर और इसी के साइड में आपको देखने को मिलेगा इसका ट्विटर। तो म्यूज़िक की क्वालिटी काफ़ी बढ़िया रहने वाली है। ये रहा इसका ओ आर वी एम। अब देखते हैं इसके पेडल्स को, तो यहाँ पे डेड पेडल का ऑप्शन भी अवेलेबल है और यहाँ से आप इसके इंजन बे को ओपन कर सकते हो। और अगर आपको इसके सीट को फॉरवर्ड या फिर बैकवर्ड एडजस्ट करना है तो यहाँ आपको लीवर मिलता है। नीचे की तरफ आपको फ्यूल लीड को ओपन करने के लिए ऑप्शन नहीं मिलेगा। इसके सीट में आपको बैक एडजस्ट के साथ साथ हाइट एडजस्ट का ऑप्शन भी मिलता है। और यहाँ पे दी है प्रीमियम लेदराइट सीट्स जो आपको सिर्फ इसी मॉडल में ऑफर की गई है। काफ़ी कुशनी सीट्स आपको मिल जाती है। इसके अलावा अगर बात करें हेडरेस्ट की तो ये आपको मिलेंगे एडजस्टेबल और कुछ इस तरह से दिखाई देता है इसके डैशबोर्ड का लुक। काफ़ी ब्रॉड डैशबोर्ड दिया गया है तो आप जैसा चाहो यूज़ कर सकते हो। ये है इसकी ड्राइवर साइड एसी वेंट और इसी के नीचे आपको मिलेंगे इसके लाइट के कंट्रोल्स।
तो यहाँ पे सबसे पहले आपको मिल जाता है रियर फॉग लैम्प का स्विच। उसके बाद आप इनसाइड लाइट्स ऑन कर सकते हो, फ्रंट लाइट को भी ऑन कर पाओगे। और अगर आपको इसके हाई बीम और लो बीम को सेट करना है तो बीच में आपको स्विच मिल जाता है। और सबसे लास्ट में दिया है ब्राइटनेस को एडजस्ट करने के लिए स्विच। और इसमें आपको analogue digital instrument cluster provide किया गया है, जो शो करता है वेरियस इन्फॉर्मेशन को। तो इसमें आप देख पाओगे trip meter, average fuel consumption, average speed, distance to empty, digital clock, low fuel warning, door ajar warning, gear shift indicator और ये आता है एनालॉग टैकोमीटर के साथ। अब हम देखेंगे इसके स्टीयरिंग व्हील को। तो सबसे पहले मैं ऊपर से नीचे तक पूरा स्टीयरिंग व्हील आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे फ्लैट बॉटम स्टीयरिंग व्हील का ऑप्शन अवेलेबल नहीं है। नीचे की तरफ आपको यू शेप में डिज़ाइन मिल जाती है। लेफ्ट साइड में दिए है एमआईडी के कंट्रोल्स, तो यहाँ से आप एमआईडी के ऊपर डिफरेंट इन्फॉर्मेशन एक्सेस कर पाओगे। नीचे की तरफ दिए है क्रूज कंट्रोल के स्विचेस, बीच में दिया है फोर्ड का लोगो, इसी के अंदर आपको हॉर्न भी मिल जाएगा। और नीचे की तरफ लिखा है इसके एयर बैग के बारे में। राइट साइड में आपको मिल जाते हैं आपके मीडिया और फ़ोन के कंट्रोल्स, तो यहाँ से आप वॉल्यूम इंक्रीज डिक्रीज कर सकते हो, मोड सिलेक्ट कर सकते हो। बात करते हैं इसके टॉगल्स की, तो राइट साइड में मिलते हैं लाइट और इंडिकेटर के कंट्रोल्स, और वहीं पे लेफ्ट साइड में आपको मिलते हैं वाइपर और वॉशर के कंट्रोल्स। इसी के नीचे आपको मिलेगा engine start stop switch, side में आपको मिलती है क्रोम बॉर्डरिंग। इसके स्पोर्ट मॉडल में आपको 8 इंचेस का टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलता है। हालांकि नीचे वाले मॉडल्स में आपको 9 इंचेस का इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलेगा, जो आता है built in GPS navigation system के साथ, और ये सपोर्ट करता है यूएसबी, ऑक्स, ब्लूटूथ और स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स को। इसमें आप एमपी3 और एफएम रेडियो भी प्ले कर सकते हो। और ये आता है टोटल 6 स्पीकर्स के साथ। रिवर्स पार्किंग कैमरा को भी ये सपोर्ट करता है। इसमें आपको ऑफलाइन जीपीएस नेविगेशन सिस्टम मिल जाता है। नीचे की तरफ आपको मिल जाते हैं दो रोटरी नॉब्स और बीच में दिए हैं सेवरल कंट्रोल्स। इसके अलावा यहाँ पे ऑरेंज इंसर्ट का इस्तेमाल किया हुआ भी आप देख सकते हो। इसके नीचे दिए हैं इसके एसी वेंट्स और बीच में दिया है हजार्ड लाइट का स्विच। इसी के नीचे आपको देखने को मिलेगा ऑटोमेटिक एसी। साइड में आपको दो रोटरी नॉब्स प्रोवाइड की है। यहाँ से आप ब्लोअर का स्पीड कम ज़्यादा कर पाओगे। उसके बाद आपको मैक्स एसी और एसी का भी स्विच मिल जाता है। बीच में दिया है एक डिस्प्ले। इसके अलावा नीचे की तरफ आपको एसी के सेवरल कंट्रोल्स मिलते हैं। उसके बाद हीटर और आउटसाइड एयर को कंट्रोल करने के लिए भी स्विचेस दिए हैं। इसके अलावा डीफॉगर का स्विच भी आपको यहीं पे मिलेगा। नीचे की तरफ दिए हैं दो यूएसबी पोर्ट्स और दूसरी तरफ दिया है ट्रैक्शन कंट्रोल का स्विच। और इसी के साइड में आपको एक कन्वीनियंस स्पेस भी मिल जाएगा। और ये है 12 वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट। और ये रहा इसका 5 speed manual gear box with reverse. यहाँ पे आपको ऊपर की तरफ ब्लैक कलर का नॉब मिलता है और साइड में दी है ऑरेंज फिनिशिंग, जो ऑल द वे एसी से लेकर गियर नॉब तक आपको मिलती है।
और ये है इसका हैंड ब्रेक, ये आता है क्रोम टिप के साथ और इसी के साइड में दिए हैं दो कप होल्डर्स। यहाँ पे आपको एक यूटिलिटी स्पेस मिलेगा और ये है इसका आर्म रेस्ट, तो काफ़ी डीप स्पेस आपको इसके अंदर मिल जाएगा। कूलिंग का कोई भी ऑप्शन यहाँ पे अवेलेबल नहीं है और ऊपर की तरफ इसमें सॉफ्ट टच मटेरियल का यूज़ किया गया है। इसमें आपको लेदर अपॉल्स्ट्री मिलती है और कुछ इस तरह से दिखाई देता है इसका को ड्राइवर साइड डोर का लुक। और इसमें फ्रंट में भी आपको अच्छा खासा लेग रूम मिल जाता है, तो वो आप देख सकते हो। अब ओपन कर लेते हैं इसके ग्लव बॉक्स को, तो इसमें आपको डिसेंट स्पेस मिलेगा। ऊपर की तरफ टैबलेट होल्डर भी प्रोवाइड किया है, तो चलिए बंद कर लेते हैं इसको। यहाँ पे आपको और एक कन्वीनियंस स्पेस मिलेगा और ऊपर की तरफ आपको अगेन ऑरेंज फिनिशिंग देखने को मिलेगी। इसी के ऊपर लिखा है इसके एयर बैग के बारे में। यह है को driver side AC vent. Grab handle का कोई भी ऑप्शन आपको इस गाड़ी में नहीं मिलेगा। ओपन करते हैं को ड्राइवर साइड सनवाइजर को, तो यहाँ पे वैनिटी मिरर का ऑप्शन अवेलेबल है। ऊपर की तरफ लाइट का ऑप्शन भी प्रोवाइड किया गया है और इसका थ्रो भी आपको बहुत बढ़िया मिलेगा। यहाँ पे दिया है एक सनग्लास होल्डर और आपको एक माइक भी मिलेगा ताकि आप ब्लूटूथ के थ्रू कॉल कर सको। इसके अलावा सनरूफ के जो स्विचेस है वो भी आपको यहीं पे मिलेंगे। ऊपर की तरफ जो फ्लैप है उसे आपको हाथ से ही ओपन और क्लोज करना होगा। यहाँ से आप सनरूफ को ओपन कर सकते हो। तो चलिए इसको ओपन कर लेते हैं। तो ऑलमोस्ट इतना बड़ा सनरूफ आपको मिल जाता है। तो चलिए क्लोज कर लेते हैं इसको और इसका जो फ्लैप है उसे हमें मैन्युअली ही क्लोज करना होगा। इलेक्ट्रिक का ऑप्शन अवेलेबल नहीं है। बीच में आपको मिलता है केबिन लैम्प, ये आता है नॉर्मल हैलोजन लाइट के साथ। इसमें आपको इलेक्ट्रोक्रोमिक IRVM मिलेगा जो कि बहुत ही बढ़िया कन्वीनियंस फीचर है। चेक करते हैं ड्राइवर साइड सनवाइज़र को, तो इसमें आपको वैनिटी मिरर या फिर टिकट होल्डर का कोई भी ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा। तो सामने से जो है हमने अच्छे से बात कर ली है। अब चलते हैं इस गाड़ी के बैक सीट पे और वहाँ चल के बात करते हैं। तो ओपन कर लेते हैं इसके डोर को और ये रहा इसका इनसाइड स्पेस। तो लेग रूम जो है काफ़ी बढ़िया रहने वाला है और इसके डोर्स भी काफ़ी वाइड ओपन हो जाते हैं। डोर के ऊपर आपको देखने को मिलेगा वन लीटर बॉटल होल्डर, उसके बाद स्पीकर, ऊपर की तरफ आपको मिल जाएंगे बैक साइड पावर विंडोज़ के कंट्रोल। यह है इसका inside door handle fixed handrest के ऊपर। यहाँ पे आपको चाइल्ड सेफ्टी लॉक भी मिलेगा। यह है इसका डोर लीवर और बैक सीट में आपको दोनों भी हेडरेस्ट एडजस्टेबल मिलेंगे और यहीं से इसका पार्सल ट्रे भी विजिबल है, तो आप बड़े आराम से इसे एक्सेस कर पाओगे। इसके अलावा बैक साइड में भी आपको एक केबिन लैंप मिलता है जिसके लाइट का थ्रो आप देख सकते हो। ये आता है नॉर्मल हैलोजन लाइट्स के साथ। रियर में आपको एक आर्मरेस्ट भी मिलेगा, कप होल्डर्स का ऑप्शन भी अवेलेबल है। इसके अलावा साइड में आपको एक 12 वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट भी मिलेगा।
तो चलिए अब चलते हैं गाड़ी के अंदर। तो यहाँ पे मेरी जो हाइट है वो है फाइव फीट एट इंचेस और सामने का जो सीट है वो मेरे हाइट के अकॉर्डिंग एडजस्टेड है। तो मुझे जो लेग रूम मिल रहा है वो आप देख सकते हो। हेडरूम भी बहुत बढ़िया है। चेक करते अंडर थाई सपोर्ट तो वो भी आपको बहुत ही बढ़िया मिलेगा। इसके फ्रंट सीट में आपको सीट पॉकेट्स भी प्रोवाइड की गई है। दोनों तरफ आपको सीट पॉकेट्स मिलती है। और नीचे की तरफ जो हम्प है वो बहुत बड़ा नहीं है, तो तीन लोग यहाँ पे बड़े आराम से बैठ पाएंगे। और ये है सामने के डोर का लुक। दूसरी तरफ आपको चार्जिंग सॉकेट नहीं मिलता है, वो आपको सिर्फ ड्राइवर साइड में ही मिलेगा। ऊपर की तरफ आपको कोई भी ग्रैब हैंडल नहीं मिलता है। कर्टन एयरबैग भी आपको मिलेगी, जिसके बारे में बी पिलर के ऊपर मेंशन किया हुआ है। सीट बेल्ट आपको हाइट एडजस्टेबल नहीं मिलेगी। सीट के ऊपर भी एयरबैग के बारे में लिखा हुआ है। और कुछ इस तरह से दिखाई देता है इसके बैक सीट से इसके डैशबोर्ड का लुक। अब हम बात करेंगे इस गाड़ी के सेफ्टी की। तो सेफ्टी में आपको मिल जाती है six air bags, seat belt warning, ABS with EBD, engine immobiliser, keyless central locking, speed sensing auto door lock, child safety lock, crash sensing auto door unlock, rear seat belts, front seat belt with pre tensioners and load limiters, cruise control, high speed alert system और rear parking sensors with camera. इसके अलावा इसमें जो टेलीमेटिक्स के ऑप्शन आपको मिलते हैं वो आप अभी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो। अब देखते हैं इस गाड़ी के इंजन स्पेसिफिकेशन को। तो इसमें आपको मिलता है 1.5 लीटर 3 cylinder BS6 petrol engine, जो मैक्सिमम पावर प्रोड्यूस करता है 122 PS की 6500 RPM पे, और आपको मैक्सिमम टॉर्क मिलता है 149 न्यूटन मीटर का 4500 RPM पे, और इसमें आपको माइलेज मिल जाएगा 15.9 किलोमीटर पर लीटर तक का। और अगर बात करें ट्रांसमिशन की तो ये अवेलेबल है 5 स्पीड मैनुअल और ऑटोमेटिक गियर बॉक्स के साथ में। तो दोस्तों अगर आपको इस गाड़ी के बारे में और जानकारी चाहिए तो आप तलेरा फोर्ट Pune में कॉल कर सकते हो। नंबर मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आ गई होगी। ऐसे ही नए वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को भी प्रेस करना ताकि आपको हमारे हर एक नए वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।